Good morning to all of you and welcome to your channel GK FACTS CURRENT में। गाइस आज डेट है फोर्थ मार्च और जानेंगे आज फोर्थ मार्च से डेली मॉर्निंग वाली वोकेब जिसको हम एट ओ क्लॉक पर डिस्कस करते हैं। एंड आप सभी जानते हैं ये वोकेब जो है ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। साथ ही इसका जो पीडीएफ का लिंक है वो आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो सभी स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। याद रहे कि एग्जाम में पाँच नंबर की वोकेब आपसे पूछी जाती है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको वोकेब कवर करने के लिए डेली ही पढ़नी पड़ेगी। इसके साथ साथ आप लोगों को न्यूज़पेपर भी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि न्यूज़पेपर से वोकेब में बहुत बेहतर पकड़ होती है। चलिए हम भी कोशिश करेंगे डेली एक पैराग्राफ को चूज़ कर कर उसको पढ़ने की, चाहे वो किसी भी मतलब कि किसी भी फील्ड से हो। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आज की हमारी फर्स्ट वोकेब को। सो फर्स्ट वन है ओडल्स। ओडल्स इन सभी को हम शायद पहले पढ़ चुके हैं, नो प्रॉब्लम, रिवीजन हो जाएगा। ओडल्स जिसका मीनिंग है अ वेरी ग्रेट नंबर और अमाउंट ऑफ समथिंग, किसी चीज़ की किसी चीज़ की जो है बड़ी मात्रा में होना, बहुत अधिक संख्या में होना, किसी चीज़ का बहुत बड़ी संख्या में होना। ओडल्स को कहते हैं हम हिंदी में अधिक संख्या। क्या कहा, क्या कहा जाता है? अधिक संख्या कहा जाता है। स्पेलिंग याद रखना, double O D L E S, oodles. अगर देखें इसके हम सिनोनिम्स तो भाई इसके तीन सिनोनिम्स हैं और तीन ही इसके एंटोनिम्स दिए गए हैं, दोनों जो इंपॉर्टेंट हैं और इम्पोर्टेंट ही हम डेली करते हैं, इनको हमने डिस्कस करना है हिंदी मीनिंग के साथ। जो डिफ़िकल्ट लगे उसको आपने नोट डाउन कर लेना है। अबेंडेंस, इसका मतलब होता है प्रचुरता, या फिर हम इनफ भी कह सकते हैं कि पर्याप्त मात्रा में हमारे पास कुछ ऐसी चीज़ जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो होना। बास्केट तो आपको पता है टोकरी, फुल बास्केट भरी हुई। बोट मतलब कि होता है नाव और लोड मतलब होता है भार, तो दोनों को कंबाइन कर देंगे तो बोट में नाव में भार। एश भाई तुरुप का इक्का, अक्सर आपने देखा होगा कि ताश की गड्डी में एक इक्का होता है जो बहुत बड़ा होता है। वैसे मैंने सिर्फ सुना सुना है, मैंने कभी खेला नहीं है, खेलना चाहिए, उसमें माइंड गेम होते हैं ये, ठीक है। बिट अंश, लिटिल बिट कहते हैं, लिटिल बिट, सो लिटिल मतलब कि थोड़ा और बिट मतलब अंश, एंड एश मतलब एस मतलब मैंने आपको बताया है इक्का, ठीक है। Hope you all are understand. So next discuss करते हैं, समझ रहे होंगे आप सभी। So they have got oodles of money, उन्हें पैसे की भारी मात्रा मिला, उन्हें पैसे भारी मात्रा में मिले या फिर बहुत अधिक संख्या में मिले, इस तरीके से हम कह सकते हैं। और अपना एक होमवर्क नोट डाउन कर लो, डेली ही मैं एक होमवर्क देता हूँ कि आपने बस एक एग्जाम्पल बनाना और साथ ही उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताना है। Next is listless. Next is listless मतलब कि सुस्त। अब देखिए सुस्त व्यक्ति कौन होगा जो कि अपना काम समय पे नहीं करेगा, उसको केवल आलस ही आएगा।
Of a person और their manner lacking energy और एंथुसियाज्म। एक व्यक्ति और उसका व्यवहार या उसका रवैया जो कि क्या दिखाता है, उसकी ऊर्जा और उसके उत्साह में कमी। क्योंकि जिसका मैनर ही बिल्कुल लीस्ट लीस्ट होगा, मतलब कि बिल्कुल नन ऑफ दीज होगा, कुछ नहीं होगा, वो सुस्त होगा, वो व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। They can't do it, वह कुछ नहीं कर सकता। He can't do it, she can't do it, ठीक है, वह कुछ नहीं कर सकता, कर सकती। सिनोनिम्स की बात करें तो lethargic and enervated, lackadaisical. Lethargic means होता है सुस्त एंड एनर्वेटेड मतलब कमज़ोर, लैकेडेसिकल बाबू। एनर्जेटिक चुस्त, ठीक है, और या फिर ऊर्जा। एंटरप्राइजिंग का मतलब उद्यमी, सभी को एंटरप्राइजिंग ज़रूर करना चाहिए। देखिए मैं अगर आपको एक बात बताऊं, अगर देखिए अगर आपको रियलिटी में अगर जॉब ही करनी है लाइफ टाइम कि हाँ जी मुझे जॉब बन गई, उसके बाद मैं इन सभी बातों से अपना रिश्ता तोड़ दूंगा, तो भाई उस व्यक्ति को उतना पढ़ना चाहिए जितने में उसकी जॉब लग जाए। या फिर अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि मुझे आगे भी कुछ करना है तो उसको लगातार पढ़ना चाहिए, लेकिन याद रहे हर वक्त पूरी तरीके से जॉब पे निर्भर ना रहे। एंटरप्राइजिंग भी सोचें, ठीक है, जिसको हम एंटरप्रेन्योरशिप भी कहते हैं, उद्यमी खुद का बिजनेस भी कहते हैं, दोनों ही बेस्ट है, लेकिन याद रहे किसी एक के पीछे जाकर अपनी लाइफ को डिस्ट्रॉय या फिर बर्बाद ना करें। क्योंकि अक्सर मैंने देखा है कि लोग दस-दस साल लग जाते हैं सरकारी नौकरी के चक्कर में और सरकारी नौकरी नहीं मिल के देती। उससे बेहतर है कि आपने अपना एंटरप्राइजिंग खोलना, बहुत बड़ी मात्रा में, बहुत ज़्यादा मतलब कि बहुत बड़ी मात्रा में फैलते हैं। आप पढ़ाना सीख जाइए, ठीक है, पढ़ाते रहिए, दो महीने तीन महीने मुश्किल से सिर्फ हैंडल होने लग जाता है बिल्कुल ईजिली, नो प्रॉब्लम। सिनोनिम्स हम डिस्कस कर रहे थे कर लिए और हमने एंटोनिम से मोटिवेटेड, प्रेरित होना। देखिए बहुत ही ज़्यादा बहुत बढ़िया वर्ड है। आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि आप किस व्यक्ति से मोटिवेटेड हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें example, when I had the flu I felt listless and worn out. भाई जब मुझे फ्लू था तब मैंने निस्तेज और जो है सुस्त महसूस किया। डेफिनेटली अगर आप किसी भी आ, किसी डिसीज से सफरिंग हो सो भाई you will be feel like this, may be listless and worn out, ठीक है। नेक्स्ट इज एजिलिटी, चुस्ती। एजिलिटी मीन्स चुस्ती, ability to move quickly and easily, बहुत आसानी से और तत्पर करने की क्षमता, मतलब कुछ मूव करने की क्षमता। ये आपने ध्यान रखना है। डेली डेली अगर आप रीड ही करते रहेंगे एटलीस्ट आपको कुछ ना कुछ समझ में आएगा कि ना करने से कुछ बेहतर है कुछ किया। Ability to ability to move quickly and easily, synonym से स्लाइड, सफाई, डेक्सटेरिटी, निपुणता एंड निम्बलनेस, ये इसके सिनोनिम्स है। एंटोनिम्स तीनों वर्ड को आप एक वर्ड में भी बता सकते हैं, इनएबिलिटी, इनकैपेबिलिटी, इनकैपेसिटी, तीनों का मतलब अक्षमता।
तीनों का मतलब अक्षमता। ठीक है, चलिए अब हम एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। I admire his considerable mental agility. मैंने उनकी काफ़ी मानसिक जो क्षमता है उनके आधार पर मैंने उनकी काफ़ी प्रशंसा की। ठीक है, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, देन शेयर करना ना भूलें। और याद रहे कि आप लोगों को लाइक और जो है डिसलाइक भी करना। और उसके बाद देखिए एक होमवर्क का जो क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूँ कि आप लोगों ने एक एग्जांपल ज़रूर डेली बनाना है एक स्लाइड के लिए। डेली फाइव एग्जाम्पल कराने हैं और एटलीस्ट थर्टी वर्ड आपको याद करने हैं वो के। नेक्स्ट इज प्लेंटिव, दर्दनाक, साउंडिंग सैड एंड मॉर्नफुल। देखिए समझिए, कहने का मतलब यह है कि दर्दनाक और जो है शोकगुल लग रहा है। मॉर्नफुल मतलब शोकागुल, अब हम इसको सिनोनिम्स में डिस्कस कर रहे हैं। और सैड दुखी और विस्टफुल मतलब होता है उदास। एक एक वर्ड का हिंदी मीनिंग मैं बता रहा हूँ, नोट डाउन कर लीजिए, टाइम का फ़ायदा उठा लीजिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंटोनिम से डिलाइटेड, आनंद, एग्जॉल्टिंग, प्रफुल्लित। प्रफुल्लित इस तरीके से लिखते हैं, प्रफुल्लित। एंड ग्लोरी, ग्लोरिंग मीन्स घमंड। क्या होता है? घमंड। ठीक है, सो ये याद रहेगा। एग्जाम्पल को डिस्कस कर लेते हैं। व्हाट अबाउट मी, मेरे बारे में क्या? कैम अ प्लेंटिव वॉइस, एक दर्दनाक आवाज़ आई। ठीक है, लास्ट इज हॉलरिंग मीन्स चिल्लाना। Of a person give a loud shout और क्राई, एक व्यक्ति जो चिल्लाता है और रोने जी रोता है। शट चिल्लाना, येल चिल्लाना, क्राई रोना, मम्बलिंग बुदबुदाना, मरमरिंग कुड़कुड़ाना एंड विस्परिंग का मतलब होता है धीरे धीरे बोलना। मम्बलिंग बुदबुदाना, मरमरिंग कुड़कुड़ाना, विस्परिंग मीन्स धीरे धीरे बोलना। Shout, yell, cry, mumbling, murmuring and whispering इसके सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स हैं, इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना आप लोग। चलिए लास्ट एग्जाम्पल को डिस्कस कर लेते हैं। Hollering at me is not going to find us a parking place. और ये बहुत बढ़िया बात है कि मुझ पे चिल्लाने से पार्किंग नहीं मिलने वाली। Hollering at me is not going to find us a parking place. So आज की हमारी जो क्लास थी गाइस वो यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अंडरस्टूड होंगे एक एक वर्ड से। अगर आपका कोई भी डाउट्स हो तो सबसे पहले आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। और इसका जो लिंक है वो आप लोग इसके पीडीएफ का लिंक वो टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी जाके मिल जाएगा। उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं।
याद रहे, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट कहता रहता हूँ, पढ़ना आपकी जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जितना मन करे उतना पढ़िए, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। दो बजे वाली क्लास एटलीस्ट थोड़ी बहुत नहीं आ रही, कल नहीं आई और ठीक है, और परसों भी नहीं आई, वो एक्चुअली सर की तबीयत ठीक नहीं, लेकिन वो डेली कंटिन्यू रहती है, कुछ कारणों से क्लासेस रुक जाती हैं। सो बहुत हमने अच्छी क्लास ही डिस्कस करते हैं डेली। नेक्स्ट क्लास डिस्कस करेंगे टुमारो और मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए till then take care, all the best, have a nice day, thank you for watching this video all of you.